हेलो इंडिया, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel YT Prep up पर। तो आज हम लोग पढ़ेंगे ssc chsl और MTS बैच का पार्ट टू, number system का पार्ट टू है, आपका दूसरा क्लास है। तो इसमें हम आपको बताएंगे कि number system में जो unit digit है, unit digit का कंसेप्ट है, उससे बहुत ज्यादा सवाल एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। और एसएससी में unit digit पूछा ही जाता है। तो unit digit के सवालों को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे उसके सवाल को आसानी से बनाएंगे, बहुत कम समय में बनाएंगे, ये इस क्लास में आपको पूरा सिखाएंगे। तो हमारे क्लास में बने रहें अंत तक, लास्ट तक देखें इस वीडियो को, ताकि आपका unit digit का कंसेप्ट एक छोटा सा क्लास में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। इस क्लास में हम आपको थ्योरी भी पढ़ाएंगे और उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बनवाएंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि unit digit क्या होता है। तो जब हम कोई भी नंबर लिखते हैं, जैसे कि दो एक पांच दो, तो जो पहला नंबर होता है इसी को हम unit digit बोलते हैं, ठीक है, इसी को हम unit digit बोलते हैं। अब क्या है, unit digit आपको निकालने के लिए बोला जाएगा, हो सकता है कि सौ बावन गुना पच्चीस सौ बोला जाए। तो हमको क्या करना है, इन दोनों नंबर का प्रोडक्ट का unit digit पूछा गया, तो हम टोटल नंबर को मल्टीप्लाई ना करके इन दोनों के unit digit को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो two into zero equal to zero, तो हमारा unit digit क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। एक और नंबर देख लेते हैं, two one five two into two one three six. अब यहां पर unit digit पर आपका टू है, यहां unit digit पर आपका सिक्स है। अगर आपको पूछा जाए कि find the unit digit product of two one five two into two one three six, तो आपको टोटल नंबर को मल्टीप्लाई नहीं करना है, आपको क्या करना है, इस दोनों unit digit को बस करना है। तो six into two equal to twelve, और ट्वेल्व का भी unit digit क्या हो जाएगा, टू, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, टू। क्लियर हुआ। अब आइए अगर नंबर बढ़ा दिया जाए तो क्या करेंगे, अगर इसी में नंबर बढ़ा दिया जाता, यहां पे मल्टीप्लाई फाइव वन टू थ्री होता, तो क्या करते, इसका unit digit, इसका unit digit और इसका भी unit digit को आपस में मल्टीप्लाई कर देते, क्या होता, six into two twelve, twelve into three thirty six, तो थर्टी सिक्स में unit digit पर सिक्स है, तो हमारा आंसर यही हो जाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा। अगर मल्टीप्लीकेशन और एडिशन एक साथ दिया रहे, फिर आपको अगर unit digit पूछा जाए, यानी कि अगर यहाँ पे टू फाइव जीरो थ्री कर दिया जाए और प्लस सिक्स फाइव फोर कर दिया जाए, अब आपको unit digit पूछा जाए तो आप unit digit कैसे फाइंड करेंगे, आसानी से समझिए। इस दोनों के नंबर के बीच में मल्टीप्लाई है, तो इस दोनों के नंबर को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन सिर्फ किसको, unit digit को। क्लियर। तो टू और थ्री के unit digit को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा हमारा। अब क्या कहा जा रहा है, यहां पे ऐड है, इसके बाद इसका unit digit क्या आ गया, सिक्स। अब ऐड पर चलेंगे और इसका unit digit फिर से उठा लीजिए, फोर हो गया, और इन दोनों के बीच में एडिशन है तो इस unit digit के बीच में भी एडिशन हो जाएगा, तो छह और चार क्या हो जाएगा, दस, तो unit digit हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, दस का unit digit क्या होता है, जीरो होता है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बताइए अगर समझ में आ गया है कंसेप्ट तो बता दीजिए।
क्लियर, समझ में आ गया? यही था unit digit का बेसिक कंसेप्ट। लेकिन यह है सिंपल नंबर पे जब एडिशन मल्टीप्लीकेशन सब्ट्रैक्शन हो, अगर एडिशन के जब सब्ट्रैक्ट होता तो क्या करते, छह में से चार को सब्ट्रैक्ट करते तो दो हो जाता। ये तो बेसिक नंबर के लिए हुआ, बेसिक कंसेप्ट हुआ। लेकिन अगर पावर दे दिया जाए, जैसा कि आप देखते हैं टू सेवन थ्री पे पावर टू फाइव फोर, अब इसका इतना पावर कैसे निकालेंगे? या फिर अगर सिर्फ थ्री भी है तो इसका इतना पावर कैसे निकालेंगे? unit digit निकालना है, समझ गए कि यूनिट को करना है, तो इसका टू फाइव फोर पावर कैसे निकालेंगे? तो फिर इसमें थोड़ा सा ट्रिक है, ट्रिकी कंसेप्ट है। बस अगर आपको ये समझ में आ गया तो आपको ये भी समझ में आ जाएगा। तो बस जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आपको उस पर चलते हैं, वो बताते हैं, ठीक है। तो अब आइए इस कंसेप्ट को समझते हैं, ठीक है। अब पावर वाले को कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए इसका शॉर्टकट ट्रिक आसानी से समझते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे। तो जो भी नंबर हो उसके लास्ट में जीरो दिखे, वन दिखे, फाइव दिखे या सिक्स दिखे, इसका कितना भी पावर हो जाए, ध्यान से समझिएगा, ऐसा नंबर जिसके लास्ट में जीरो हो या फिर वन हो या फिर फाइव हो या फिर सिक्स हो, इसका कितना भी पावर हो जाए उसका आंसर हमेशा अगर लास्ट में जीरो है तो जीरो होगा, लास्ट में जीरो उसका पावर कितना भी हो जाएगा तो उसका unit digit हमेशा जीरो होगा। एक के केस में एक होगा, पांच के केस में पांच होगा और छह के केस में छह हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ध्यान से समझिएगा, अगर आपको एक टेबल बना के दे दें unit digit का और नंबर का, ठीक है, यानी कि इधर नंबर है और इधर unit digit है, ठीक है, कितना भी पावर हो जाए, ठीक है, अगर जीरो का केस है तो जीरो ही होगा, वन का केस है वन ही होगा, फाइव का केस है तो फाइव होगा और सिक्स का केस है तो सिक्स ही हो जाएगा। बताइए समझ में आ गया? अब जैसे इसको आसान भाषा में समझते हैं, अगर 21 का पावर 376 है, ठीक है, तो वन unit digit पर है, इसका अब कितना भी पावर हो जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, हमारा आंसर वन ही होगा। क्लियर? अगर ध्यान से समझते हैं, हमारे unit digit पर फाइव होता, मान लेते हैं टू वन फाइव, दो सौ पंद्रह होता, इसका पावर 376 होता, तब भी unit digit पर पांच है तो पांच का पावर कितना भी हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका unit digit क्या होगा, फाइव ही होगा। यही इसका कंसेप्ट है, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया? अगर जीरो होता उसका पावर कितना भी हो जाए, अगर unit digit पर जीरो होता, मान लेते हैं इसका फाइव जीरो लगा दिए, टू वन फाइव जीरो नंबर हो गया, इसका पावर 376 है, इसका unit digit आपको फाइंड करना है, तो जीरो का पावर कितना भी हो जाए उसका unit digit हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। क्लियर? अब अगर सिक्स का केस आ जाए, यहां लास्ट में सिक्स लगा दे, इक्कीस हजार पांच सौ छह का पावर तीन सौ छिहत्तर हो जाए, थ्री सेवेंटी सिक्स हो जाए, इतना बड़ा नंबर एग्जाम में देखे डर गए। लेकिन कितना आसान है, छह का पावर कितना भी हो जाए, हम पूरा नंबर देखते हैं या फिर unit digit, तो सिर्फ unit digit देखते हैं। अब छह देखें, unit digit पर देखें, यहां पर तो छह है, इक्कीस हजार पांच सौ छह, तो हमको इक्कीस पचास से कोई मतलब नहीं होता, सिर्फ छह से मतलब होता है, ठीक है। तो छह का पावर कितना भी हो जाए उसका unit digit क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो छह का छह, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। क्लियर? तो आपको यह समझ में आ गया होगा कि कैसे इस टाइप के सवाल को बनाएंगे। क्लियर? समझ में आ गया? समझ में आ गया? इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, फिर चलते हैं अगले कंसेप्ट पर। अब चलिए देखते हैं बाकी सारे नंबर को। बाकी सारा नंबर क्या कहता है, तो आपका कौन कौन सा हो गया, जीरो एक पांच छह हो गया। अब आपका आता है फोर और नाइन का केस, चार और नौ का केस। इसमें क्या करना है, अगर नंबर के लास्ट में यानी कि किसी भी नंबर का unit digit फोर या नाइन हो जाए, चार या नौ हो, तो कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसका एक अलग तरीका है। जीरो एक पांच छह का आसान था, इसका थोड़ा सा समझ लीजिए और आसान हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा समझना है उससे थोड़ा सा, ठीक है। तो इसका आपको क्या करना है, बस आपको एक चार्ट इसमें भी याद रखना है, ठीक है। इसमें बस तीन चार्ट बनेगा, एक बनेगा नंबर का, दूसरा बनेगा कि पावर अगर इवन हो तब, और पावर अगर ऑड हो तब, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, पावर अगर इवन हो, पावर अगर ऑड हो, तो इसमें बस थोड़ा सा चेंज होगा। तो क्या हो जाएगा, एक केस चार का हो जाएगा और एक नाइन का। नंबर के unit digit पर, नंबर के unit digit पर फोर हो या नाइन हो, अगर चार होगा और इसका पावर इवन हो जाए, ठीक है, चार है unit digit पर चार है, चाहे नंबर कितना भी बड़ा क्यों ना हो, unit digit पर फोर है और उसका पावर कितना भी हो, बस उसके पावर में देखना है इवन और ऑड देखना है। इवन ऑड से आप वाकिफ होंगे, इवन किसको बोलते हैं, जो परफेक्टली डिविजिबल बाय टू होता है। ऑड किसको बोलते हैं, जो परफेक्टली डिविजिबल बाय टू नहीं होता है। जिनको इवन ऑड में दिक्कत है वो ये क्लास अटेंड नहीं कर सकते हैं, वो पहले जाके बेसिक मैथमेटिक्स ठीक कीजिए। आपको प्ले लिस्ट में आरआरबी एनटीपीसी कोर्स में पूरा पढ़ाया गया है, लो से हाई पूरा बेसिक बताया गया एक एक चीज, वहां जाके पहले सीखिए फिर आके इस कंसेप्ट को सीखिए। क्लियर? तो पावर इवन हो और पावर ऑड हो तो चेंज हो जाता है। तो चार का जब पावर इवन हो जाएगा तो हमारा आंसर बस याद रखिएगा कि छह हो जाता है, और चार के केस में जब पावर ऑड हो जाए तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, खुद फोर हो जाएगा। क्लियर? अब आ जाइए नाइन के केस में, नाइन में जब पावर इवन होगा तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा आंसर, और नाइन का जब पावर ऑड होगा तो हमारा आंसर नाइन ही रह जाएगा। अब समझा देते हैं एग्जाम्पल के तौर पे। मान लीजिए कि हमारा नंबर है टू वन फाइव फोर, इसका पावर है टू फाइव थ्री, तो हम देखें कि नंबर है लेकिन हम किसको देखते हैं, बस unit digit को, तो यानी कि unit digit हमारा क्या है, चार है। अब unit digit आपका चार है तो इसका पावर चेक करेंगे, इसका पावर क्या है, टू फाइव थ्री। तो देखिए ये नंबर को, ये ऑड है या इवन, तो इवन ऑड चेक करने का एक और तरीका हो सकता है कि अगर लास्ट में लास्ट डिजिट यानी कि unit digit पर अगर zero two four six eight दिखाई दे तो इवन नंबर होगा। अगर ये सारा नंबर नहीं दिखाई दे, आपको दिखाई दे one three five seven nine, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। तो थ्री है यानी कि ऑड है, तो टू फाइव थ्री आपका ऑड हो गया। तो चार का पावर जब ऑड हो जाए तो आंसर क्या हो जाता है, तो इसका unit digit क्या हो जाएगा, फोर ही आंसर हो जाएगा। इतना पावर को सॉल्व करने का जरूरत नहीं है। बताइए आसान है कि नहीं, बताइए समझ में आया कि नहीं, ठीक है। अब आ जाइए पावर इवन। अगर यहीं पे टू फाइव सिक्स इसका पावर होता, टू फाइव सिक्स होता तो इवन पावर होता तो हमारा आंसर क्या हो जाता, चार नहीं होके बल्कि क्या हो जाता, छह हो जाता। चार के केस में अगर पावर इवन हो जाए तो हमारा आंसर सिक्स हो जाता है। क्यों हो जाता है, जब इवन होता है तो चार का पावर स्क्वायर ले लेते हैं तो क्या हो जाता है सोलह, तो सोलह का क्या हो जाता है unit digit छह, इसीलिए से छह ले लेते हैं, ठीक है। क्लियर, कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। अब नौ के केस में आके समझ लीजिए क्वेश्चन कि दो पांच नौ नौ पे पावर छह सौ छिहत्तर है, तो हम पूरा नंबर नहीं देखते हैं, बस unit digit देखते हैं, इतना क्लियर है। तो unit digit पर आपको दिखा नाइन, आ गए नाइन के कंसेप्ट पर। अगर जीरो एक पांच छह दिखा होता तो उसके कंसेप्ट से सॉल्व करते, नाइन दिख रहा है तो नाइन के कंसेप्ट से सॉल्व करेंगे। नाइन का पावर क्या है, इवन है, तो हमारा आंसर क्या होगा, वन होगा। तो इसका unit digit क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर, बताइए। अगर पावर ऑड होता, छह सात छह एक होता, तो पावर ऑड हो गया six seven six one nine का, तो हमारा आंसर क्या हो जाता, खुद नाइन हो जाता। तब आंसर क्या हो जाता, नाइन। समझ में आया, समझ में आया बता दीजिए, ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल बोल दिए अगले कंसेप्ट पर। अब कौन कौन सा नंबर बच गया, दो तीन और सात आठ। तो इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस चार्ट का, उसके बाद बढ़ते हैं उस पर, ठीक है। अब आइए इस सवाल को देखते हैं, फिर सवाल बोल दिए। अब आइए देखते हैं कौन कौन सा नंबर बच गया आपका, दो तीन सात और आठ, ये चारों नंबर आपका बच गया। अब ये चारों नंबर अगर unit digit पर दिख जाए तब उस क्वेश्चन को कैसे आसानी से सॉल्व करेंगे, उसका unit digit कैसे इजीली फाइंड करेंगे, ये सीखते हैं। इसका भी तरीका कुछ होगा, पहले ये जितना आपको सिखाया वो समझ में आ गया, समझ में आ गया, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, ठीक है। अब चलिए दो तीन सात आठ है, इसका देख लेते हैं। तो इसके केस में थोड़ा सा अलग है, जो चार और नौ का बता उससे थोड़ा सा ज्यादा इसमें सोचना है, थोड़ा सा, बस थोड़ा सा माइल्ड। तो आइए क्या करना है, इसमें आपको जब भी दिखे, आपको unit digit पर दो दिख जाए, तीन दिख जाए, सात दिख जाए, आठ दिख जाए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसके पावर को, जैसे एक को वन बाय वन सबका समझाते हैं, ठीक है। मान लीजिए टू वन फाइव टू, आपको unit digit पर टू दिख गया, ठीक है। तो क्या करना है, इसके पावर को, इसका पावर कुछ होगा फोर फाइव सिक्स, इसके पावर को चार से डिवाइड कर देना है। तो इसमें क्या करना है, इसके चार्ट में क्या लिखेंगे, ध्यान से समझिए। इसमें सबसे पहले पावर डिवाइडेड बाय फोर, हमेशा चारों के केस में power divided by four, power चार से डिवाइड होगा, ठीक है।
अब जो रिमाइंडर बच जाएगा, remainder should be power, remainder को पावर बना देंगे। जो रिमाइंडर बचेगा, मान लीजिए चार से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बच सकता है, या फिर जीरो या फिर वन या फिर टू या फिर थ्री। तो वन टू थ्री तक का देखिए, जीरो का केस अलग होता है, ये समझाएंगे। एक दो तीन दिखेगा, इतना तो आप इजिली फाइंड कर सकते हैं मल्टीप्लाई करके, समझ में आया? किसी भी नंबर का इतना तो आप किसी भी नंबर का नौ तक जीरो टू नाइन ही तक रहेगा ना लास्ट में, ठीक है, ध्यान से समझिए। पावर, पावर का बात करें, पावर में हो सकता है नाइन ही हो, लेकिन तीन तक ही बचेगा। और नंबर कितना आएगा, दो तीन सात आठ का। इसका क्यूब भी अगर आपको याद रह गया, दो का क्यूब आठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, सात का क्यूब थ्री फोर थ्री और एट का क्यूब क्या हो जाएगा फाइव वन टू, तो उससे भी सॉल्व हो जाएगा आपका। इतना ही तो याद रखना है। तो एक दो तीन तक का तो याद ही रखना है, स्क्वायर का या क्यूब का तो आसानी से याद रहेगा आपको, इतना पास इजीली फाइंड कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो पावर एक दो तीन ही बचेगा, ठीक है, पावर पे आते हैं, पावर एक दो तीन बचेगा। तो अब जो रिमाइंडर आया, मान लीजिए इस केस में यहां पे सिक्स दे दिए, फाइव देते हैं, चार से डिवाइड कीजिए। तो चार से जब डिवाइड करेंगे किसको, पावर को, चार सौ पचपन को, तो यहां पर डिविजिबिलिटी रूल काम करेगा कि चार का डी, डी, चार से डिवाइड है कि नहीं, ये कैसे चेक करते हैं, तो लास्ट टू डिजिट बस लगाइए ना, इसी से काम हो जाएगा। तो पचपन है तो पूरा को लगाने का जरूरत नहीं है अगर चार से आप डिवाइड कर रहे हैं तो, ठीक है। तो हमेशा ऊपर कितना भी पावर हो तो ही डिजिट को आप चार से डिवाइड कीजिएगा, क्लियर। तो पचपन को जब डिवाइड करेंगे तो चार से क्या हो जाएगा, एक बार में एक बच गया, एक पांच पंद्रह, चार से तीन बार में बारह, तीन बच गया, कितना बच गया थ्री। तो क्या हो जाएगा टू का पावर थ्री, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा एट। यही आपका unit digit होगा। यही कहना चाह रहे थे कि जो रिमाइंडर बचेगा डिवाइड करने के बाद, जो रिमाइंडर बचा वही इसका दोबारा पावर हो जाता है और फिर उसको सॉल्व करके निकाल लेते हैं, ठीक है, क्लियर, समझ में आया। अब तीन के केस में भी होगा, तो तीन का केस में क्या होगा वो देख लेते हैं। अब अगर मान लीजिए थ्री सेवन थ्री है, इसका पावर फाइव फोर थ्री है, ठीक है। अब चार से डिवाइड लगाए पावर को, जैसे ही देखे सबसे पहले unit digit चेक किए, तीन मिला तो इसके पावर को क्या करना है, चार से डिवाइड करना है। दो तीन सात आठ के केस में हमेशा पावर को चार से डिवाइड कर देना है, क्लियर। अब तीन है तो पावर को चार से डिवाइड करेंगे तो किसको करेंगे, सिर्फ दो डिजिट को, लास्ट टू डिजिट को, तो चार से एक बार में चार पूरा कैंसिल, तीन है तो क्या हो जाएगा जीरो लगेगा, रिमाइंडर तीन बच ही जाएगा, तो तीन का पावर फिर से तीन हो गया, तो क्या हो जाएगा सत्ताईस, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा सेवन हो जाएगा unit digit. क्लियर, आसान है, समझ में आया। अब अगर सेवन का केस होता तो क्या करते, सेवन का केस होता तो क्या करते, मान लीजिए थ्री सेवन सेवन का फाइव फोर सिक्स होगा, ठीक है। अब सात जैसे ही देखे unit digit पर सबसे पहले, तो पावर को क्या करना है चार से डिवाइड, तो चार से दो डिजिट को डिवाइड करेंगे तो चार से छियालीस को, तो चार से एक बार में चार, अब यहां छह है तो फिर एक बार में बचा कितना दो, सिर्फ इसको लगा रहे हैं, ठीक है। ग्यारह चौक चौवालीस तो दो ही रिमाइंडर बचेगा, तो सात का रिमाइंडर टू, तो क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन, तो हमारा unit digit क्या हो जाएगा नाइन आंसर हो जाएगा। बताइए अगर समझ में आ गया हो, क्लियर हो गया हो कंसेप्ट, तो समझ में आ गया इतना, ये क्लियर हो गया। अब आठ का भी देख ही लेते हैं। अब आठ के केस में क्या करना है, अगर दो एक सात आठ होता, पावर फाइव फोर सिक्स ही होता, तो आठ का इसको जैसे ही देखे कि unit digit पर एट है, पावर को चार से डिवाइड कर देना है, बस सिंपल इतना ही करना है, ज्यादा कुछ नहीं। पावर कितना भी हो लास्ट दो डिजिट को चार से डिवाइड करके निकाल लेंगे रिमाइंडर। तो चौवालीस तो दो ही बचेगा, तो आठ का पावर वही हो जाएगा स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा unit digit फोर हो जाएगा आंसर। बताइए आसान है, क्लियर है, समझ में आ गया। अब बस एक और बात है यहां पर कि रिमाइंडर जीरो भी हो सकता है, इतना तो समझ गए। रिमाइंडर जीरो के केस में क्या करना है, अगर रिमाइंडर जीरो हो जाता, अगर यहां फोर सिक्स ना रह के फोर फोर होता, ध्यान से समझिएगा, फोर सिक्स ना रह के फोर फोर होता तो हम क्या करते, तो हम क्या करते, ध्यान से समझिएगा, फोर सिक्स ना रह के फोर फोर होता तो हम क्या करते, तो यानी कि चार से ये परफेक्टली डिविजिबल हो गया, रिमाइंडर जीरो बच गया। जब भी रिमाइंडर जीरो आ जाए, ध्यान दीजिएगा बस इतना ही, सबके केस में जब जैसे रिमाइंडर जीरो आ जाए तो उसका पावर चार मान लीजिएगा। If r equal to zero then power will be four, बस इतना ही मानना है। एक दो तीन चार याद रखिए, जीरो हुआ तो उसको चार कर देना है। तो यहां क्या हो जाएगा, एट का पावर फोर हो जाएगा। तो एट का पावर फोर हो गया, तो हमको एट का पावर फोर निकालने नहीं आता है बाई चांस, तो कैसे करेंगे, तो एट का क्यूब हमको याद है कि 512 होता है, तो 512 गुना और एक आठ हो गया, यहाँ आठ का पावर क्यूब और गुना आठ लिख सकते हैं इसको, तो आठ का क्यूब 512 हो गया इंटू एट। अब तो इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं आप, एट इंटू टू क्या हो गया सोलह, तो यहां पर छह आ गया, तो हमारा unit digit क्या हो जाएगा सिक्स, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। बताइए आसान है। अगर किन्हीं को 512 भी नहीं पता था तो एट पता था ना, एट को चार बार कर लेंगे, चार बार, आठ गुना आठ चौसठ, यहां चार बच गया, आठ गुना आठ चौसठ, यहां चार आ गया। अब इस चार चार को मल्टीप्लाई कर लेंगे, चार गुना चार सोलह, ये छह ले लेंगे। इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। क्लियर, समझ में आ गया होगा पूरा कंसेप्ट unit digit का, इतना ही था। अगर किन्हीं को समझने में थोड़ा सा भी दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका भी आसान तरीका निकाल के आपको समझाने का कोशिश करेंगे। हम अपना हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी देने का कोशिश करते हैं ताकि आपको आसानी से इजीली बहुत आसान भाषा में समझ में आ जाए। ठीक है, क्लियर है? बताइएगा कि मेरा मेहनत आप पे रंग ला रहा है कि नहीं, आपको समझ में आया कि नहीं। ठीक है, अब चलिए इतना तो कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया, आप समझ गए सारा का unit digit पर अगर कोई भी नंबर होगा उसका पावर कितना भी हो जाएगा कैसे फाइंड करेंगे, बेसिक आपको पहले ही बता दिए थे। अब कुछ सवाल है, अब बना के देख लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं, आपका भी प्रैक्टिस हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से पेन पेपर तैयार कर लीजिए अगर अभी तक तैयार नहीं किए थे तो, और चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन कैसा कैसा है। तो क्वेश्चन है आपका unit digit इन 264 पे पावर 102, 264 पे पावर 102 प्लस 264 पे पावर 103। अब देखिए हमको क्या करना है, बताए थे एडिशन हो सब्ट्रैक्शन हो सबका, इसका unit digit से इसका unit digit निकालिए, इस नंबर के unit digit से इसका unit digit निकालिए। तो यूनिट पे चार है, चार और नौ के केस में क्या होता है, इवन ऑड देखते हैं। तो चार का पावर देखिए 102 यानी कि इवन, चार के केस में जब पावर इवन होता है तो उसका आंसर क्या हो जाता है छह, तो इसका आंसर हो गया छह, इसका unit digit क्या हो गया सिक्स, बीच में प्लस है तो प्लस डाल देंगे। अब टू सिक्स फोर ही है तो इसका भी unit digit चार है, ठीक है, लेकिन पावर ऑड है, चार का पावर अगर ऑड हो जाए तो unit digit का आंसर क्या हो जाता है, चार ही रह जाता है, तो चार। अब जोड़ देंगे, छह चार क्या हो जाएगा मेरा दस, तो दस का unit digit क्या हो जाता है जीरो, तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जीरो। बताइए बताइए आसान हुआ कि नहीं हुआ? बहुत आसान हो गया। अब चलिए अगले सवाल को जल्दी से देख लेते हैं, पूरा स्पीड में बनाने का कोशिश कीजिए कि कितना कम समय में हम बना सकते हैं, ठीक है। अब अगला सवाल है unit digit निकालना है आपको, इसमें भी क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा लंबा है तो लंबा है तो रहने दीजिए। क्या है, टू फाइव वन पे पावर नाइन एट है, फिर प्लस ट्वेंटी वन पे पावर ट्वेंटी नाइन है, फिर माइनस वन हंड्रेड सिक्स पे पावर हंड्रेड है, फिर प्लस सेवन हंड्रेड फाइव पे पावर थर्टी फाइव है, माइनस सिक्सटीन पे पावर फोर है और प्लस टू फाइव नाइन है। अब इसको क्या करना है, बहुत बड़ा नंबर हो गया लेकिन आसान ही होगा। एग्जाम में जब दिया जाए तो जान जाइए कि बहुत कम समय में बनेगा, डरना नहीं है क्वेश्चन से, बड़ा देखने में लेकिन बनेगा बहुत इजीली। एक है, एक का पावर कितना भी हो जाए एक होता है, आपको पता है, तो एक हो गया। एक का पावर कितना भी हो जाए प्लस में है बस प्लस डालना, एक एक दो हो गया। छह है, छह का पावर सौ हो जाए, एक सौ दो हो जाए, उससे हमको क्या मतलब है, छह अगर unit digit पर है उसका पावर कितना भी हो जाए क्या होगा, छह ही होगा। तो माइनस में है तो बस माइनस सिक्स लिखना है, ठीक है। फिर प्लस में है तो प्लस का सिंबल देंगे, पांच का पावर कितना भी हो जाए पांच ही रहेगा, तो थर्टी फाइव है तो क्या हो गया, तो पांच हो गया। फिर माइनस का सिंबल है तो माइनस देंगे। छह का पावर चार है, छह का पावर चार हो तो क्या हो गया, छह ही होगा ना, कितना भी पावर हो जाए छह का, एक रहे दो रहे तीन रहे चार रहे पांच रहे सौ रहे हजार रहे, क्या हो जाएगा छह ही, तो छह प्लस टू फाइव नाइन, तो यहाँ पे कोई पावर नहीं है बस नंबर है, तो इसका बस unit digit ले लेंगे तो प्लस में नाइन ले लिए, ठीक है।
अब सबको सॉल्व कर देंगे, यहाँ पर बॉडमास रूल लगा देंगे। तो क्या करना है, जो भी नंबर होता है, देखिए बहुत बच्चों को इसमें भी तकलीफ होता है कि प्लस माइनस का एडिशन आ गया, हड़बड़ी में गड़बड़ कर देंगे। ऐसे क्वेश्चन को एग्जाम में क्या करना है, जब भी आपको प्लस माइनस में सिर्फ बचेगा तो आप क्या कीजिए, जिस नंबर के भी आगे प्लस है, ठीक है, उसको अलग कर लीजिए पहले, और जिस नंबर के आगे माइनस है उसको अलग कर लीजिए। नंबर के आगे का साइन देखना है, ठीक है, ये नंबर है तो इसके आगे का सिंबल देखना है, ये देखना है, ठीक है। तो जिसके आगे कोई सिंबल नहीं है यानी कि वो प्लस में है, तो ये प्लस में, ये प्लस में, एक एक दो, फिर ये देखिए माइनस में, इसको नहीं लेंगे, इसको लेंगे, दो और पांच सात, और सात ये भी प्लस में है तो प्लस नाइन, सात नौ सोलह, सोलह हो गया। अब माइनस वाले को अलग में ले लीजिए, ये माइनस में है, यहाँ माइनस दे देंगे, माइनस छह और माइनस छह, माइनस वाले को अलग ऐड कर लीजिए, ठीक है। तो छह छह क्या हो जाएगा बारह, सिर्फ बीच में माइनस रहने दीजिए। जब भी ऐसा आ जाए प्लस वाले को अलग जोड़ लीजिए, माइनस वाले को अलग जोड़ लीजिए और घटा दीजिए। बीच में बस जब माइनस वाला जो आएगा, सब माइनस वाला आपस में सारा ऐड हो जाएगा, बस जब साथ में आएगा तो आगे माइनस लेके आएगा, ठीक है। तो आगे बारह अपने साथ माइनस लेके आया, सोलह में से बारह गया तो क्या हो जाएगा चार, सोलह में से जैसे ही बारह गया तो क्या हो जाएगा चार। हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बताइए अगर समझ में आ गया हो तो। बहुत आसान है, बहुत आसानी से हम कोई भी क्वेश्चन को बना सकते हैं unit digit का। और अगर एक नंबर का है तो एक नंबर में एक नंबर ला सकते हैं, दो नंबर का है तो दो में दो ला सकते हैं। अब देखिए एक ये सवाल, ये सवाल बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, तो इसको थोड़ा ध्यान से बनाने का कोशिश कीजिए। क्या है, the digit in unit place of the product 81 into eighty two into eighty three into dot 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 eighty nine, यानी कि 81 से 82, 83 और dot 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 into eighty nine तक है। तो इसका unit digit फाइंड करना है, इकाई का अंक क्या होगा। तो ध्यान से समझिएगा, जब भी ऐसा सवाल हो हम पहले खुद में कोशिश करेंगे कि unit digit ऐसा दो नंबर उठाएं जिसका मल्टीप्लाई जीरो कर सके। अगर मिल गया तो ठीक, नहीं तो फिर सबको मल्टीप्लाई करके करना ही पड़ेगा। तो थ्री है तो यहाँ 84 भी है, 85 भी है, 86 भी है और 87 भी है और 88 भी है। अब देखिए यहाँ टू है और यहाँ फाइव unit digit पर फाइव और टू आपस में मल्टीप्लाई होकर टेन हो जाएगा। और आपको पता है कि जब किसी भी डिजिट में जीरो से मल्टीप्लाई हो जाए तो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो लास्ट में इसका जीरो का आना मस्ट है। फाइव इंटू टेन अगर हो गया, अगर जीरो आ गया तो उसका हमेशा unit digit जीरो ही रहेगा। अगर एक भी जीरो आ गया मल्टीप्लाई करके दो unit digit को तो जीरो आ गया। यहाँ तो बहुत सारा है, देखिए छह और पांच भी हो सकता था, पांच और चार भी हो सकता था। अगर मान लीजिए एटी टू के बाद का देता, एटी थ्री से देता, तो पांच और चार आपस में मल्टीप्लाई होकर बीस कर रहा है। unit digit को सिर्फ देखेंगे करके, फोर इंटू फाइव थर्टी। अगर फोर के बाद करता तो फाइव और सिक्स थर्टी कर रहा है अपने आप को। अगर 86 नहीं देता, गैप करके देता 85 into eighty seven into eighty nine, तब देखते कि होता है कि नहीं, नहीं होता।
तो नहीं होगा, तो सारे नंबर को मल्टीप्लाई करके unit digit का सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। लेकिन हमेशा इस केस में जीरो होगा, बस आपको ढूंढना है थोड़ा सा, ठीक है, क्लियर कर लेंगे। तो सच में जीरो हो गया तो इसका unit digit जीरो हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A zero. Clear, समझ में आ गया इस टाइप के सवाल का। जब भी मल्टीप्लाई में बड़ा नंबर दे तो इसी तरीके से एक बार चेक कर लेंगे, ठीक है, समझ में आ गया। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। The unit digit in the expansion of 2137 पे पावर 754, 2137 पे पावर 754, तो हमको बस 7 को देखना है, 7 पे पावर 754 है, तो यानी 2378 के केस में क्या करना है, पावर को 4 से डिवाइड करना है, तो 4 से इसको डिवाइड किए तो 4 से एक बार में लास्ट टू डिजिट को करते हैं, चार, चार से डिवाइड करना है तो टोटल नंबर को करने की क्या जरूरत है, 4 का डिविजिबिलिटी रूल कहता है कि आप लास्ट टू डिजिट को चेक कर लीजिए, तो हम लास्ट टू डिजिट को चेक करेंगे तो 4 से एक बार में 4, 1 4 14 हो गया, 4 तीन बारह, बच गया रिमाइंडर 2। अब ये रिमाइंडर इस पर आ जाएगा तो 7 का पावर स्क्वायर क्या हो जाता है 49, तो 9 आपका क्या हो जाएगा unit digit यूडी। क्लियर, समझ में आ गया तो बताइए। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका आंसर। समझ में आ गया, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। अब आइए अगले सवाल को देखते हैं। फिर है what will be the unit digit in the product of 7 पे पावर 105। एसएससी वाले को 7 कुछ ज्यादा ही अच्छा लगता है इसलिए 7 पे ही दिए हुए। तो इसको सॉल्व कीजिए, क्या करना है, 4 से डिवाइड करना है, 7 के केस में उसके पावर को 4 से डिवाइड करना है, तो लास्ट टू डिजिट तो 5 है, 0 5 5 हुआ, तो 4 से डिवाइड किए तो 4 एक रिमाइंडर बचा, यानी कि 7 का पावर 1, तो हमारा unit digit क्या हो जाएगा 7 हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बताइए अगर समझ में आ गया हो तो। अब देखिए अगला सवाल, unit digit of the number 22 पे पावर 23, 22 पे पावर 23 का unit digit निकालना है, बताइए। तो unit digit पर क्या है, 2 है, 2 3 2 3 और 7 8 के केस में क्या होता है, पावर को 4 से डिवाइड करते हैं, तो 4 से डिवाइड किए तो पांच छके बीस, चार बार में 20 होता है, रिमाइंडर क्या हो गया 3, तो 2 का पावर क्या हो जाएगा 3, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा 8, तो ऑप्शन नंबर डी 8 हो जाएगा। अगर समझ में आ गया हो तो बता दीजिएगा, समझ में आ गया हो, अगर इजी लग रहा है तो बताइएगा। बहुत आसान है, बहुत आसान है यार, बहुत आसान है, बस अब थोड़ा सा सीखने का कोशिश तो करो, बहुत इजी है, ठीक है। अब आइए the unit digit in the product 2467, 2467 पे पावर 153 है, इंटू 341 पे पावर 72 है, ठीक है, 341 पे पावर 72 है। तो आपको क्या करना है, 7 है, 7 पे पावर एक सौ तिरपन है, तो 7 के केस में क्या करते हैं, पहले इसका unit digit फाइंड करना है, आपको बता चुके हैं, बीच वाले साइन को लिख दीजिए और इसका unit digit फाइंड कीजिए। तो 7 के केस में क्या होता है, नंबर से कोई मतलब नहीं unit digit में, 7 का फाइंड कीजिए।
तो पावर को चार से डिवाइड करते हैं तो यानी कि 53 को करके देखेंगे तो चार से तेरह बार में बावन तो एक बचेगा तो यानी कि सात का पावर वन सात हो जाएगा, ठीक है। बीच में इंटू है तो इंटू रहेगा। वन के केस में आपको पता है वन का पावर कितना भी हो जाए वन ही होगा, तो यहाँ वन, तो सात का पावर एक सात, सात गुना एक इक्वल टू सात, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और ये देखिए SSC सीजीएल मेंस में 2015 में पूछा हुआ है, हमारा आंसर क्या हो गया, seven, option number C. Unit digit आसान है, आपको समझ में आया? अगर समझ में आ गया हो, जो नए इस चैनल पर वो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे भी प्रेस कर दें ताकि आपको सारा हमारा अपडेट मिलता रहे। और अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।